Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ को कवर करने वाले हैं, ठीक है। और ये जो न्यूज़ है ये सोर्स के द्वारा और रिपोर्ट के द्वारा बाहर आ रही है, ठीक है। अगर ऐसा होता है तो ये काफ़ी बड़ा बदलाव हमें देखने को मिलेगा। अब आपने टाइटल हमारा देख ही लिया होगा, तो फटाफट से वीडियो को फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बाजार को देखते हैं। बाजार अठारह हज़ार चार सौ छियानवे पर क्लोज हुआ है दोस्तों, आधे परसेंट की गिरावट के साथ। इसका जो प्रीवियस क्लोज था अठारह हज़ार छः सौ नौ का था, ठीक है। ये ओपन भी काफ़ी अच्छा हुआ, हाई भी काफ़ी अच्छा लगाया और लो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा नीचे लगाया। मतलब अभी जो प्रॉफिट बुकिंग है मार्केट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा हावी हो रही है। अब देखते हैं आगे मार्केट का परफॉर्मेंस कैसा रहता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले एलआईसी को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए एलआईसी, एलआईसी दोस्तों पहले एक नॉर्मल कंपनी थी, ठीक है, स्टॉक मार्केट में नहीं आई उससे पहले, ठीक है। स्टॉक मार्केट में आने के बाद कंटिन्यूसली शेयर में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आई, ठीक है। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें अब बदलने लगी है एलआईसी की, ठीक है। तो उसी के कारण देखिए स्टॉक में एक अच्छी खासी तेज़ी आई दो परसेंट की, और छः सौ चौहत्तर रुपये पर स्टॉक क्या कर रहा है, ट्रेड कर रहा था और क्लोज हो चुका है। अब ये जितना बड़ा होप था, जितना बड़ा इससे अनुमान था, ये वैसा मार्केट में नहीं उतरा। इसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि ये पूरी वैल्यूएशन के साथ नहीं आया, ठीक है। चार पाँच परसेंट के साथ तो ये आया है, ठीक है। अगर ये पूरी वैल्यूएशन के हिसाब से आता तो मेरे को लगता कि स्टॉक मार्केट की नंबर वन कंपनी ये होती रिलायंस से पहले। रिलायंस जैसे अठारह हज़ार अठारह लाख करोड़ का मार्केट कैप लेके बैठा है, तो इसका तो मार्केट कैप शायद निकला ही नहीं है, थोड़ा बहुत निकला है और उसको मार्केट में लेके आ गए, ठीक है। ये एक रीज़न ये भी हो सकता है गिरावट का, ठीक है। अब इसके रिलेटेड दोस्तों मर्जर का न्यूज़ आ रहा है। अब ये तो इतनी बड़ी कंपनी है दोस्तों, ठीक है, कुछ हिस्सा बस इसका मार्केट में, बाकी तो बाकी अभी बाहर ही पड़ा हुआ है, उसको भी अगर मार्केट में ले आएंगे तो बहुत बड़ी कंपनी बन जाएगी। तो ये कंपनी तो किसी में मर्ज नहीं हो सकती, ठीक है। हाँ, इसके अंदर कोई कंपनियां मर्ज हो सकती है। तो इसके अंदर दोस्तों चार कंपनियां मर्ज होने वाली है। और दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कि ये जो मर्जर का जो प्रोसेस रहता है दूसरी कंपनियों में बहुत सिंपल रहता है, ठीक है, मर्जर डीमर्जर का। लेकिन दोस्तों एलआईसी में ये जो मर्जर है ये बहुत प्रॉब्लम वाला है। मतलब दोस्तों इतनी आसानी से ये मर्जर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, अब वो जो न्यूज़ आई है उस पर मैं लेके आपको चलता हूँ। तो दोस्तों ये न्यूज़ जैसे ही बाहर आई, ठीक है, न्यूज़पेपर पे, न्यूज़ वेबसाइट पे और बहुत सारे न्यूज़ चैनल पे भी ये जो न्यूज़ है वो पब्लिश हो गई। ये कल का हमें देखने को मिला एकदम मॉर्निंग का। एलआईसी मर्जर होने जा रही है। एलआईसी इन चार सरकारी बीमा कंपनियों का होगा विलय। अब देखिए एलआईसी क्या काम करती है, लाइफ इंश्योरेंस का, ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस का ये काम करती है, खाली इसके पास एक ही काम है, ठीक है। अब ये चार जो कंपनी है वो क्या काम करती है वो देखते हैं। देश में हो रहे निजीकरण मतलब प्राइवेटाइजेशन और मर्जर के बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। एलआईसी, ठीक है, एलआईसी देश की चार सरकारी सामान्य बीमा कंपनी मतलब जनरल इंश्योरेंस हम जिसे बोलते हैं का विलय हो सकता है। इनमें नेशनल इंश्योरेंस है, न्यू इंडिया इंश्योरेंस है, ठीक है, उसके साथ ही ओरिएंटल इंश्योरेंस है और वह United Indian India United India insurance company. मतलब ये चार कंपनी, एक दो तीन और ये चार, ठीक है, इन कंपनियों का शायद मर्जर होगा एलआईसी के अंदर। मतलब इस बिजनेस में, मतलब इस इंडस्ट्री में जितने एक्सपर्ट काम करते हैं उन्होंने दोस्तों ये जो न्यूज़ है वो बाहर रखी है। अब देखिए कुछ कानून भी बने हुए हैं, ठीक है, कुछ कानून भी बने हुए हैं। बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण जिसे हम आईआरडीए बोलते हैं, उसके अधिनियम 199 के तरफ से, ठीक है, बीमा अधिनियम 1938 के तहत, ठीक है, इन कानूनों में कुछ बदलाव करना होगा जब जाके दोस्तों ये मर्जर होगा। नहीं तो किसी कंपनी को दोस्तों अगर मर्ज करना रहता है, मान लीजिए एचडीएफसी बैंक है और एचडीएफसी लिमिटेड का मर्ज हो रहा है, तो उनमें कोई कानून कहीं पर प्रस्ताव नहीं रखना पड़ेगा, कहीं पर किसी को कुछ नहीं बोलना पड़ेगा, दोनों कंपनियों की सहमति रहेगी, ठीक है, एनसीएलटी के पास जाएंगे, वहाँ से अप्रूवल मिलेगा और फटाक से दोस्तों क्या हो जाएगा, मर्जर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कानूनों में कुछ बदलाव करना पड़ेगा। ये 1999 वाला जो कानून है, ठीक है, वो खाली एलआईसी को एक बिजनेस करने की अनुमति देता है और वो है खाली लाइफ इंश्योरेंस वाला। अब इसमें दोस्तों ये जो चार कंपनियां ऐड हो रही है ये जनरल इंश्योरेंस वाली कंपनी है, ये जनरल इंश्योरेंस वाला बिजनेस करती है, ठीक है। तो अब एलआईसी को अगर अपना दूसरा पार्ट लॉन्च करना है, मतलब अपना दूसरा बिजनेस लॉन्च करना है जनरल इंश्योरेंस वाला, तो ये जो दो कानून हैं इनमें बदलाव करना पड़ेगा, तभी दोस्तों एलआईसी ये बिजनेस कर पाएगी, अदरवाइज ये बिजनेस नहीं कर पाएगी क्योंकि ये अनुमति नहीं है, ठीक है। अब देखिए प्रस्ताव क्या कहा है प्रस्तावित संशोधन में, मतलब क्या रखा गया है। प्रस्तावित संशोधन में बताया गया है देश में जीवन, ठीक है, जीवन मतलब लाइफ इंश्योरेंस जो मैंने आपको बताया, गैर जीवन, ठीक है, मतलब नॉन जीवन बीमा पॉलिसी, ठीक है, जो हमें देखने को मिलती है, को बेचने के लिए एक ही मान्य कंपनी हो। जैसे मैंने अभी आपको ऊपर एग्जांपल दिया कि एलआईसी उन कानूनों को बदलाव के बाद ही एक बिजनेस कर सकती है, ठीक है। जैसे वो चार कंपनियां वो कर रही है, उनको दोस्तों लाइफ इंश्योरेंस करने का कोई हक नहीं है क्योंकि वो कानून में लिखा है, ठीक है। और एलआईसी को कोई हक नहीं है दोस्तों कि वो जनरल इंश्योरेंस काम करे। तो ये सभी कंपनियों को मिलाकर एक कंपनी बनाई जाएगी, ठीक है। एक बनाने के बाद क्या होगा, उन का मतलब का, पहले कानूनों में बदलाव होगा, फिर ये जो अलग-अलग बिजनेस हो रहे हैं दोनों कंपनियों के, ठीक है, उनको एक बनाया जाएगा। क्या के लिए एक ही मान्य कंपनी बनाई जाएगी, जिससे अवश्य न्यूनतम पूंजी निर्धारित करने के साथ वैधानिक सीमाओं को समाप्त करने के लिए बीमा निकाय को सक्षम बनाने में सुविधा होगी, ठीक है। मतलब और भी बहुत सारे ऐसे फीचर आएंगे, ठीक है, पॉलिसी में, जो कस्टमरों को कस्टमरों को काफ़ी अच्छी सुविधा देंगे, ठीक है। इसमें यह भी जानकारी दी गई है कि कि एक और भी एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी का क्या हो सकता है, विलय हो सकता है। मतलब जो आपने देखा होगा कि जो बीमा मिलता है, मुआवजा मिलता है किसानों को, फार्मरों को, ठीक है, वो कंपनी को भी एलआईसी में जोड़ा जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये कंपनी भी लाइफ इंश्योरेंस का काम नहीं कर सकती, ना जनरल इंश्योरेंस का काम कर सकती है। ये एग्रीकल्चर इंश्योरेंस जो होता है ना, जैसे फसल बोई है, ठीक है, तो उसका बीमा कटता है, उसका इंश्योरेंस होता है। अगर आपकी फसल किसी भी दिक्कत के कारण अगर ख़राब हो जाती है, बर्बाद हो जाती है, तो गवर्नमेंट दोस्तों कुछ हेक्टर के हिसाब से, एकड़ के हिसाब से, बीघा के हिसाब से आपको क्या देती है, यहाँ पर बीमा देती है। तो उसकी एक बीमा कंपनी होती है, ठीक है। तो इस बीमा कंपनी को भी दोस्तों अधिकार नहीं है कि आप लाइफ इंश्योरेंस का काम करो, ठीक है, जो एलआईसी कर रही है या जो दूसरी कंपनी कर रही है जनरल बिजनेस, वो भी इस कंपनी को नहीं है। जब वो कानून में संशोधन होगा तो ये कंपनी भी एलआईसी में विलय हो जाएगी, क्योंकि सभी कंपनियों को क्या किया जा रहा है, एक बनाया जा रहा है, एक, ठीक है। जो मतलब ये पड़ावा फैला हुआ है ना कि आधा काम यहाँ चल रहा है, आधा यहाँ चल रहा है, आधा इस कोने में चल रहा है, आधा दूसरे कोने में चल रहा है, तो अगर सभी को एक ही जगह अगर रख दे तो एक अच्छी तरीके से दोस्तों क्या हो सकती है, ग्रोथ हो सकती है। और सामने वाले व्यक्ति को जो इनके कस्टमर है, ठीक है, मैं भी इसका कस्टमर हूँ, आप भी होंगे जिन्होंने पॉलिसी ले रखी है, चाहे एग्रीकल्चर पॉलिसी लेके रखी है, जनरल इंश्योरेंस लेके रखा है या लाइफ इंश्योरेंस लेके रखा है, सबको एक ही जगह से सुविधा दी जाए। तो ये दोस्तों प्रस्ताव रखा गया है। अब देखिए ये जो न्यूज़ निकल के आ रही है ये खाली सोर्स के द्वारा से आ रही है। अभी इस, इसमें कोई भी दोस्तों मतलब फुल्ली कंफर्मेशन अपडेट नहीं आया है। पहली बार नि, निजी हाथों में एलआईसी की कमान। दूसरी तरफ एक बड़ी खबर सामने सामने आ रही है, एलआईसी में अब निजी क्षेत्र के लोगों को चेयरमैन बनाने का मौका मिलेगा, ठीक है। गौरतलब है कि छियासठ साल में पहली बार ऐसा हो रहा है जब एलआईसी की कमान किसी निजी चेयरमैन के हाथ में होगी। अब तक के नियम के अनुसार कंपनी के ही एमडी को इसका चेयरमैन बनाया जाता था। ठीक है, मतलब जिसकी कंपनी में एक अच्छी पहुंच है एलआईसी में, जैसे मान लीजिए काफ़ी बड़ा उसका नाम है और उसको काफ़ी एक्सपीरियंस है, ठीक है, तो उसी व्यक्ति को बनाया जाता था। लेकिन अब किसी दूसरे व्यक्ति को बनाया जा रहा है। तो मैंने बोला ना कि एलआईसी जब से स्टॉक मार्केट में आया है काफ़ी ज़्यादा बदलाव हो रहे हैं, क्योंकि स्टॉक मार्केट में आने के बाद स्टॉक में धड़ल्ले से गिरावट आ रही है, तो गवर्नमेंट को लग रहा है कि हमें अब बहुत सारी चीज़ों में दोस्तों सुधार करना चाहिए। तो आप देखते हैं आगे ये जो अपडेट है ये कैसा आता है, इसके रिलेटेड आगे जैसा भी अपडेट आएगा हम ज़रूर आप लोगों को कवर करेंगे। आप एलआईसी जैसे ही डालोगे मर्जर का आ जाएगा, ठीक है, आप खुद भी रीड कर सकते हो कि अलग-अलग कंपनी जो है, ठीक है, अब सब एक होके एक ही एक ही कंपनी सब अलग-अलग सर्विस प्रोवाइड करेगी। पहले उन कानूनों में ऐसा लिखा हुआ था कि एलआईसी अगर एक बिज़नेस कर रही है तो वही करेगी, फिर दूसरी जो कंपनी है वो जनरल इंश्योरेंस करेगी, तीसरी जो एग्रीकल्चर बिजनेस कर रही, मतलब एग्रीकल्चर जो सॉरी जो पॉलिसी दे रही है वो वही करेगी। लेकिन अब ये तीनों सेगमेंट को एक सेगमेंट बनाया जाएगा। तो अब देखते हैं दोस्तों इससे कितना अच्छा फ़ायदा रहता है या नुकसान रहता है। तो आगे जैसा भी अपडेट आएगा हम ज़रूर आपको कवर करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि और भी इसी प्रकार के बेहतरीन वीडियो मैं आप लोगों तक लाने वाला हूँ। तो Thankyou Dosto.